नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अस्सी उत्कृष्ट विद्यालयों में पहली, छठी व नौवीं में एडमिशन के लिए पंद्रह मई लास्ट डेट। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने जिन अस्सी उत्कृष्ट विद्यालयों का शुभारंभ किया था, उन विद्यालयों में नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। पहली, छठी और नौवीं कक्षा में बच्चे नामांकन ले सकेंगे। इसके लिए आवेदन जमा करने की तिथि दो मई से पंद्रह मई निर्धारित की गई है। नामांकन के लिए टेस्ट की तिथि उन्नीस मई निर्धारित है, जबकि फर्स्ट मेरिट लिस्ट का प्रकाशन बाईस मई को होगा। मेरिट लिस्ट में शामिल बच्चों के नामांकन लेने की तिथि 23 मई से 8 जून 2023 की गई है। बता दें, कक्षा 9 से 12 तक संचालित होने वाले उत्कृष्ट विद्यालयों में कक्षा 9 एवं कक्षा 6 से 12 तक संचालित विद्यालयों में कक्षा 6 में नामांकन कराया जा सकता है। आवेदन प्राप्त निःशुल्क रहेगा। इन कक्षाओं में नामांकन लेने वाले बच्चों को सीबीएसई माध्यम से एनसीईआरटी पाठ्यक्रम में शिक्षा दी जाएगी। बता दें, उत्कृष्ट विद्यालय की बाल वाटिका एवं कक्षा एक में बच्चे नामांकन ले सकेंगे। बाल वाटिका में वैसे बच्चे नामांकन के पात्र होंगे जिन्होंने 1 अप्रैल 2022 से 31 मार्च 2023 तक पाँच वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो। Jharkhand में ठनका से बचाव के लिए लगे 80 प्रतिशत तड़ित चालक खराब। Jharkhand में ठनका से मौत की संख्या बढ़ने लगी है। इस साल भी अभी तक वज्रपात से राज्य में करीब तीन दर्जन लोगों की जान जा चुकी है। बताया जाता है कि इसका मूल कारण ठनका से बचाव के लिए राज्य भर में लगाए गए तड़ित चालकों में से करीब अस्सी फीसदी का बेकार हो जाना है। कहा जा रहा है कि इनमें से कुछ तड़ित चालक गिरकर खराब हो गए हैं तो कुछ की चोरी हो गई। इसके अलावा जागरूकता में कमी भी एक बड़ा कारण है। जानकारी के अनुसार राज्य में 2008 से 2012 के बीच करीब 22,000 स्कूल भवनों में तड़ित चालक लगाए गए थे। पर हाल यह है कि इनमें से करीब 80 फीसदी या तो चुरा लिए गए या गिरकर बेकार हो गए। तड़ित चालक लगाने और जागरूकता बढ़ाने का असर यह था कि 2015 में ठनका से मौत की संख्या 145 पर सिमट गई थी। आईएएस छवि रंजन से पूछताछ के बाद गिरफ्तारी। Jharkhand में जमीन घोटाला में Ranchi के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन को गुरुवार को ईडी ने पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया है। वे सुबह साढ़े दस बजे ईडी कार्यालय पहुंच गए थे, जहां उनसे देर शाम तक पूछताछ जारी थी। उन पर सेना के कब्जे वाली 4.55 एकड़ जमीन, सदर थाना क्षेत्र के चेशायर होम रोड स्थित एक एकड़ जमीन की अवैध तरीके से फर्जी दस्तावेज पर खरीद बिक्री मामले में संलिप्तता का आरोप है। इसके अलावा उन पर बजरा मौजा की एक विवादित जमीन की गैर कानूनी तरीके से रजिस्ट्री करवाने से लेकर चार दीवारी करवाने तक का भी आरोप है। ईडी को इन सभी मामलों में छवि रंजन के विरुद्ध पुख्ता सबूत मिले हैं, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। बता दें कि वह Jharkhand के दूसरे आईएएस अधिकारी हैं जिन्हें एक साल के भीतर मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी ने गिरफ्तार किया। इससे पहले पूजा सिंघल को गत वर्ष मई महीने में ही ईडी ने मनरेगा घोटाले में गिरफ्तार किया था।
पंद्रह लाख के इनामी नक्सली इंदल ने किया आत्मसमर्पण। बिहार Jharkhand के 145 कांडों में वांछित पंद्रह लाख के इनामी कुख्यात इंदल गांझू उर्फ ललन गांझू उर्फ उमा उर्फ बढ़न ने गुरुवार को Ranchi जोनल आईजी के कार्यालय में आत्मसमर्पण कर दिया। ऑपरेशन नई दिशा में राज्य सरकार की आत्मसमर्पण व पुनर्वास नीति के तहत Jharkhand पुलिस व सीआरपीएफ के अधिकारियों ने इंदल का मुख्य धारा में लौटने पर साल व बुक्के से स्वागत किया। इंदल मूल रूप से बिहार के गया जिले के इमामगंज थाना क्षेत्र के असरैन गांव का रहने वाला है। उसका चतरा जिला के कौलेश्वरी सब जोन में आतंक था। आत्मसमर्पण के पूर्व भाकपा माओवादी संगठन में वह रीजनल कमेटी सदस्य के पद पर था। बता दें, तीन अप्रैल को चतरा जिले के लावालौंग में पुलिस से मुठभेड़ में 25-25 लाख रुपए के इनामी दो व पाँच पाँच लाख रुपए के इनामी तीन नक्सलियों के मुठभेड़ में मारे जाने के बाद से ही इंदल पुलिस के संपर्क में आ गया था। हजारीबाग से टीपीसी के तीन हार्डकोर उग्रवादी गिरफ्तार। Jharkhand में उग्रवादियों के खिलाफ मुखर हजारीबाग पुलिस को गुरुवार अहले सुबह बड़ी सफलता हाथ लगी है। सीआरपीएफ 22 बटालियन के डी कंपनी और केरेडारी थाना की पुलिस ने संयुक्त छापेमारी अभियान चलाकर टीपीसी के हार्डकोर तीन उग्रवादियों को हथियार सहित पकड़ा है। पुलिस की यह कार्रवाई गुप्त सूचना के आलोक में प्रखंड के डमारू पहाड़ी की तलहटी में हुई। हालांकि पुलिसिया गिरफ्त से टीपीसी के hardcore area commander Rameshwar Mahato सहित पांच फरार हो गए हैं। बता दें, हाथ आए उग्रवादियों में कुख्यात बहादुर गांझू उर्फ नरेश गुप्ता, मुकेश तुरी तथा दिनेश लोहरा हैं। साल का पहला चंद्रग्रहण आज। इस साल यानी वर्ष 2023 का पहला चंद्रग्रहण शुक्रवार 5 मई को लगने जा रहा है। बता दें, बुद्ध पूर्णिमा के दिन लगने वाला चंद्रग्रहण है। ग्रहण 5 मई की रात आठ बजकर बयालीस मिनट से देर रात एक बजकर तीन मिनट तक दिखाई देगा, यानी यह ग्रहण चार घंटे इक्कीस मिनट का होगा। ऐसे में सब जानना चाहते हैं कि Jharkhand में यह चंद्र ग्रहण दिखेगा या नहीं। बता दें, Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने बताया है कि जब पृथ्वी की स्थिति सूर्य और चंद्र के बीच होती है, लेकिन चंद्र पृथ्वी की सीध में नहीं होता, बल्कि उसकी छाया के बाहर या धुंधली हिस्से से होकर गुजरता है। इसी स्थिति को पेनुम्ब्रा कहते हैं और ऐसे में लगने वाले चंद्र ग्रहण को पेनुम्ब्रा चंद्र ग्रहण कहा जाता है। मौसम केंद्र Ranchi के प्रमुख अभिषेक आनंद ने बताया है कि इस स्थिति में पृथ्वी की छाया नहीं, उपछाया चांद पर पड़ती है। यह पूर्ण चंद्र ग्रहण नहीं है। उन्होंने यह भी कहा है कि Jharkhand तो क्या भारत के किसी हिस्से में इस चंद्र ग्रहण को नहीं देखा जा सकेगा। Jharkhand के एयरपोर्ट की सुरक्षा के लिए बना सिक्योरिटी यूनिट। Jharkhand के सभी एयरपोर्ट की सुरक्षा के लिए स्पेशल ब्रांच के अधीन एयरपोर्ट सिक्योरिटी यूनिट का गठन किया गया है। इस यूनिट के प्रमुख स्पेशल ब्रांच के एसपी होंगे। Jharkhand के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने इस संबंध में पुलिस आदेश जारी कर दिया है। Jharkhand के सभी एयरपोर्ट पर सुरक्षा के लिए स्पेशल ब्रांच के अधीन एयरपोर्ट सिक्योरिटी यूनिट बनाया गया।
एएमयू के प्रमुख विशेष शाखा के एसपी होंगे। Jharkhand पुलिस के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने इस संबंध में पुलिस आदेश जारी किया है। पुलिस आदेश के मुताबिक राज्य पुलिस की सुरक्षा में देवघर जमशेदपुर हवाई अड्डा का परिचालन हो रहा है। आने वाले समय में dumka बोकारो में भी एयरपोर्ट के संचालन की संभावना है। ऐसे में सिविल एविएशन और एयरपोर्ट सिक्योरिटी के संवेदनशीलता को देखते हुए एएसयू बनाया गया है। गैंगस्टर अनिल शर्मा को हार्ट अटैक। गैंगस्टर अनिल शर्मा को गुरुवार 5 मई को हार्ट अटैक आया है। जानकारी के मुताबिक रात 9 बजे के करीब उनको सीने में दर्द उठा था। इसकी खबर मिलते ही हजारीबाग जेल में खलबली मच गई। इनको आनन फानन में हजारीबाग जेल में मौजूद मेडिकल वार्ड में लाया गया। जेल सूत्रों के मुताबिक डॉक्टर ने प्राथमिक इलाज के बाद उनको हायर सेंटर में भेजने को कहा। जानकारी मिल रही है कि हजारीबाग जेल के अधीक्षक कुमार चंद्रशेखर ने इनकी जानकारी जेल आईजी और गृह विभाग को दे दी है। इन्होंने सिक्योरिटी मांगी है ताकि गैंगस्टर अनिल शर्मा को रिम्स लिया जा सके। वंदे भारत एक्सप्रेस का पीएम मोदी करेंगे शुभारंभ। एक महीने के अंदर रांची हटिया से वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन शुरू हो जाएगा। रांची के यात्रियों को इसकी सेवा मिल सकेगी। वहीं चार महीने के अंदर दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन रांची से ही आरंभ हो जाएगा। नई दिल्ली में रेलवे के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ गुरुवार को सांसद संजय सेठ ने मुलाकात में बात सामने आई। सांसद ने अधिकारियों को प्रस्ताव दिया कि हटिया से पटना वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन अविलंब शुरू किया जाए। रांची में बनेगा 500 बेड का अस्पताल। Jharkhand के लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है। यहाँ के लोगों को अब इलाज कराने के लिए बेंगलुरु नहीं जाना होगा। बता दें, लोग राजधानी रांची के कांके में ही न्यूरोलॉजी से संबंधित गंभीर बीमारियों का इलाज और सर्जरी करवा पाएंगे। कांके में 500 करोड़ रुपए की लागत से 500 बेड का विशाल अस्पताल बनेगा, जिसमें कई तरह की सुविधाएं होंगी। यहाँ साइकियाट्री के साथ साथ न्यूरोलॉजी की भी व्यवस्था रहेगी। धन्यवाद।